नमस्कार, आप देख रहे हैं rabg live और मैं हूं आपके साथ नुपुर शर्मा। गोपालगंज में owaisi की पार्टी हार कर भी जीती। जी हां, गोपालगंज में owaisi की पार्टी ने जिस तरह से धमाकेदार प्रदर्शन किया है उसकी वजह से कई राजनीतिक पार्टियां स्तब्ध हैं। दरअसल गोपालगंज में असली मुकाबला भाजपा और राजद के बीच में माना जा रहा था। वहीं पिछले चुनावों में साधु यादव ने जिस तरह का जोरदार प्रदर्शन किया था उसको देखते हुए ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि इस चुनाव में साधु यादव बड़ा फैक्टर साबित हो सकते हैं। लेकिन जब चुनाव परिणाम आया तो बड़े-बड़े राजनीतिक जानकारों की भविष्यवाणी भी धरी की धरी रह गई, क्योंकि इस चुनाव में owaisi की पार्टी ने जोरदार सफलता हासिल की और पार्टी तीसरे नंबर पर रही। वैसे owaisi की पार्टी को मिली सफलता कोई साधारण नहीं है, क्योंकि क्षेत्र में owaisi की पार्टी पहली बार चुनाव लड़ने उतरी थी। ऐसे में जनता को रुझाना उनके तरफ कैसा होगा इसका अनुमान लगाना मुश्किल था, लेकिन owaisi ने एक बार फिर साबित कर दिया कि वे कोई क्षेत्रीय नेता नहीं बल्कि राष्ट्रीय नेता हैं और उनका अपना वोट बैंक है, जिसकी वजह से उनके कदम रखने से कई राजनीतिक पार्टियों का समीकरण धरा का धरा रह जाता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह भी है कि इस उपचुनाव में पार्टी उम्मीदवार अब्दुल सलाम को aimim का परंपरागत सिंबल नहीं मिला। जाहिर सी बात है कि किसी भी उम्मीदवार को पार्टी सिंबल नहीं मिलना किसी बड़े झटके से कम नहीं होता है, क्योंकि कई स्थानों पर पार्टी सिंबल से ही उम्मीदवार की पहचान होती है और इससे वोटों का काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने की संभावना बनी रहती है। लेकिन इन सबके बावजूद owaisi की पार्टी ने जो सफलता हासिल की है इसके लिए उनकी जितनी भी तारीफ की जाए वह कम है। वैसे राजद ने owaisi की पार्टी को रोकने के लिए हर संभव प्रयास किया। पार्टी ने तो एक तरह से owaisi को भाजपा का सपोर्टर बताने की भी कोशिश की, लेकिन शायद राजद का यह बयान उनके लिए सेल्फ गोल साबित हुआ, क्योंकि लाख कोशिशों के बावजूद भी राजद owaisi के वोट बैंक को aimim के पक्ष में मतदान करने से नहीं रोक पाई। इस तरह आंकड़ों में भले ही भाजपा को जीत मिली हो, लेकिन सच्चाई यह है कि सही मायने में भाजपा की नहीं बल्कि owaisi की जीत है। तो फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।